आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि घर में रखी हुई इतनी मामूली सी चीज़ों से आप इतने ख़ास snacks बना सकते हैं, ख़ास करके शाम की भूख के लिए। आज के एपिसोड में baking से लेके frying तक सब कुछ है, तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ज़रूर से पूरा देखिएगा और कमेंट कीजिएगा।
Hello guys, food for foodies में आपका स्वागत है। मैं हूं Ritika और आज के एपिसोड में मैं आपके लेके आई हूँ बहुत ही झटपट से बन जाने वाले snacks की रेसिपीज़। ये रेसिपीज़ बहुत ही मज़ेदार हैं। इसमें मैंने काफ़ी कुछ कवर करने की कोशिश की है। इसमें फ्राइड snacks भी हैं, केक भी है, ड्रिंक भी है, आई मीन सब कुछ। तो आइए जल्दी से एपिसोड को एंजॉय करते हैं। बट उसके पहले चैनल को SBSCRIBE करना, वीडियो को लाइक करना और नीचे अपना कमेंट छोड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आइए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपीज़। और सबसे पहले हम बनाने वाले हैं वाटरमेलन का एक बहुत ही मज़ेदार ड्रिंक।
आइए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही फ्लेवरफुल जूस और ये मिनटों में बनके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है वाटरमेलन, साथ में है ऑरेंज और मिंट और थोड़ा सा काला नमक। ये जूस चार बजे की भूख के लिए बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि इसमें सिर्फ चार ही इंग्रेडिएंट्स पड़ते हैं। तो यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ अपना लिब्रा का पोर्टेबल BLENDER। इसमें आप फ्रूट्स के साथ साथ आइस भी क्रश कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इसमें डाल दे रही हूँ वाटरमेलन, साथ ही हम इसमें ऑरेंज डालेंगे। यहाँ पे ऑरेंज को मैंने थोड़ा सा छीला है, इसके बीज निकाल दिए हैं, मगर बिल्कुल भी इसका फाइबर नहीं हटाया है। और ज़रा सा हम इसमें पुदीना ऐड कर देंगे, साथ ही डालेंगे काला नमक। आप चाहें तो इसमें फ्रूट्स को इस तरह से कट करके ऑफिस ले जा सकते हैं और जब भी आपको भूख लगे या प्यास लगे आप इसे ब्लेंड करके बहुत ही आराम से जूस बना के पी सकते हैं। सिंपली आपको प्रेस करना है स्टार्ट बटन और ये स्टार्ट हो जाएगा। अगर ये बीच में कहीं पे अटकता है तो आप इसको हल्का सा शेक कर लीजिए और ये देखिए बहुत ही बढ़िया जूस बन के रेडी हो जाएगा। इसके बीज भी अच्छे से पिस जाते हैं, जो फाइबर है ना वो एज इट इज़ रहेगा। इसको छानिए मत और एज इट इज़ पीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है। मुझे लग रहा था इसमें थोड़ा सा वाटरमेलन और मिला देती हूँ, तो यहाँ पे हम वाटरमेलन और डाल देते हैं। हालांकि मुझे Watermelon juice बहुत पसंद है, बट समा मुझे लगता है कि इससे थोड़ा वेट गेन होता है। आपको भी ऐसा लगता है क्या? मुझे तो यार पसंद तो आता है, तो सीज़न में एक दो बार तो ज़रूर बनाती हूँ। तो यहाँ पे जूस हमारा बन के रेडी हो गया है। अगर आप बच्चों के लिए इवनिंग snacks बना रहे हैं तब भी आप इस तरह से जूस बना के फ्रिज में रख सकते हैं। एक बार बच्चे इसे घुमाएंगे और आराम से एंजॉय करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे फ्रिज में लगा दिया है और जब भी मुझे जाना होगा मैं इसे फटाफट से ले लूँगी। आजकल गर्मियाँ चल रही है ना, तो सारे फ्रिज में फ्रूट्स भरे होते हैं। और सबसे अच्छी बात इस पोर्टेबल BLENDER की ये है कि आपको अलग से ग्लास वगैरह निकालने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप इसका ढक्कन खोलिए और जूस एंजॉय कीजिए and it's yummy, it's so refreshing. इस कॉम्बिनेशन को एक ट्राई तो ज़रूर दीजिएगा। और मैं चली जल्दी से साइकिलिंग के लिए, बाय बाय।
सो गाइस, ये था हमारा डिलीशियस वाटरमेलन ड्रिंक। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। और इसमें जो हमने ऑरेंज डाला है ना, मतलब इससे ये नेक्स्ट लेवल पहुंच जाता है। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट रेसिपी पे और इसमें बनाने वाली हूँ केक। और ये वाला जो केक है ये हमारा बना है ओवरराइप बनाना से।
वेरी डिलीशियस, टेस्टी और इसमें हमने वॉलनट्स डाल के इसको बनाया है, काफ़ी हेल्दी और आप इसे चाहें तो पूरे आटे से भी बना सकते हैं।
आइए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही डिलीशियस चॉकलेट वॉलनट केक और इसको बनाने के लिए हमें चाहिए केले। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं दो गले हुए केले। बेसिकली ये थोड़े गल रहे थे, मैंने इन्हें फ्रिज में रख दिया। सड़े नहीं होने चाहिए, सिर्फ गले होने चाहिए। जितने ज़्यादा गले हुए केले होंगे ना उतने ज़्यादा मीठे होते हैं। यहाँ पे केले को हम स्लाइस करके डाल देते हैं और कोई पोर्शन जो आपको लगे कि बहुत ज़्यादा गल गया आप उसको हटा भी सकते हैं। तो यहाँ पे ये केले हमारे रेडी हैं और इसमें हम डालेंगे चीनी। चीनी जाएगी यहाँ पे आधा कप क्योंकि केले ऑलरेडी काफ़ी मीठे हैं। साथ ही हम डालेंगे दिसानो OLIVE OIL. तो यहाँ मैंने डाला है one fourth cup olive oil. ये केक बहुत ज़्यादा मॉइस्ट बनता है और कभी भी अगर आपके घर में केले ख़राब होने वाले हो ना तो ये बनाइए, बहुत अच्छा लगता है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच वैनिला एसेंस। अब इन सभी चीज़ों को हम ब्लेंड कर लेंगे। तो ये हमारे वेट इंग्रेडिएंट्स तैयार हो गए हैं और अब बारी है इसमें डालने की ड्राई इंग्रेडिएंट्स। इसकी कंसिस्टेंसी को ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल इसी तरह से होनी चाहिए। केक बनाते समय सभी चीज़ों को रूम टेम्परेचर पे रखें और मेजरमेंट्स हमेशा यूज़ करें। तो यहाँ एक कप गया है मैदा, आप यहाँ पे आटा भी डाल सकते हैं। वन फोर्थ कप हम इसमें डाल देंगे चोको पाउडर, आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। मेरा चॉकलेट पाउडर यहाँ पे थोड़ा सा स्वीटेंड है। एक चम्मच हम डालेंगे baking पाउडर, बिल्कुल एक चुटकी हमें डालना है बेकिंग सोडा, एक चुटकी हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। केक में नमक डालना बहुत ज़रूरी है ताकि ये baking पाउडर के साथ में रिएक्ट करके आपके केक को एकदम सॉफ्ट एंड फ्लफी बनाए। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम छान देते हैं अपने वेट इंग्रेडिएंट्स में, बिल्कुल इस तरह से। और ये चॉकलेट के थोड़े गोले ऊपर रह गए, इनको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे जब आप मिक्स करेंगे कि ये बैटर थोड़ा सा ड्राई है, प्रॉपरली मिक्स नहीं हो रहा, केक बैटर जैसा नहीं बन रहा है, तब हम इसमें डालेंगे दूध। दूध भी रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। वन फोर्थ कप दूध यहाँ पे पड़ जाएगा, लेकिन इसको बैचेस में डालिएगा, मतलब थोड़ा थोड़ा करके। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से, देखिए कलर कितना ज़्यादा प्यारा आया है एकदम। ये देखिए तो हमारा केक बैटर बनके तैयार है। आप चाहें तो इसमें थोड़े से चोको चिप एंड वॉलनट अंदर भी ऐड कर सकते हैं, बट सार्थक को थोड़े कम पसंद है, इस वजह से मैं बाद में ही ऐड करूँगी। तो यहाँ पे बैटर को रख देते हैं साइड में। अब baking टिन को कर देते हैं लाइन। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ कुकिंग पेपर सर्कल्स, ये ऑलरेडी बने बनाए सर्कल्स हैं। ये सिक्स इंचेस, एट इंचेस और भी बहुत सारे साइजेस में आते हैं, आप अमेज़ॉन पे चेक कर सकते हैं, मैं नीचे लिंक दे दूँगी। इससे बहुत ज़्यादा टाइम बच जाता है, आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ एक सर्कल निकालना है और baking ट्रे को लाइन कर देना है और डाल देना है उस पर डिलीशियस केक बैटर। आप लोग केक बैटर को टेस्ट करते हो बनाते समय, वेल मेरी आदत कम है मगर हाँ सार्थक ज़रूर करता है।
अब इसके ऊपर हम डालेंगे मन भर के चॉकलेट चिप्स और साथ में थोड़े से वॉलनट, क्योंकि क्रिस्पी वॉलनट्स चॉकलेट के साथ में बहुत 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 अच्छे लगते हैं। और इसको तो वैसे भी मैंने वेनिला आइसक्रीम और चॉकलेट सॉस के साथ में सर्व किया था बाद में, तो बहुत बढ़िया ब्राउनी ऑप्शन है। तो अब हमारा केक रेडी है अवन में जाने के लिए। अवन को मैंने पहले से ही प्रीहीट होने रख दिया था। मैंने अवन को प्रीहीट किया था 180 डिग्री सेल्सियस पे फॉर 10 मिनट्स। अब मैं अपनी सारी baking अपने AGARO MARVEL OTG में ही करती हूँ। ये 48 लीटर्स का है। इसके मिडिल रैक पे मैंने केक को प्लेस कर दिया है, अच्छे से गर्म हो चुका था। और यहाँ पे मैं सेट कर देती हूँ टाइमर। टाइमर मैंने 40 मिनट्स का सेट किया है। यहाँ पे बोथ रॉड्स हमें रखनी है ऑन। प्लेसमेंट आप देख सकते हैं, बिल्कुल बीच में रखा हुआ है मैंने। और अब 40 मिनट्स बाद हम इसे चेक करेंगे। हालांकि मैंने इसे बीच में भी चेक किया था एक बारी। टेम्परेचर आपको मेक श्योर ये 180 डिग्री सेल्सियस पे ही हो। एक बार मेरे साथ ऐसा हो चुका है, मैंने ब्रेड बनाई थी 200 डिग्री सेल्सियस पे किया हुआ था, उसमें केक रख दिया और उसके बाद केक मेरा थोड़ी देर में बर्न हो गया, इसीलिए ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे केक हमारा बन के तैयार है। इसको जितना आप ठंडा होने देंगे उतना अच्छा टेक्सचर आ जाएगा। आप जब भी बेकरी में केक लेते हैं ना, कोई कितना ही कहे कि वो फ्रेश है, अगर टेक्सचर अच्छा है इसका मतलब है कि वो कम से कम एक दिन पुराना है। यहाँ पे देखिए गर्मा गर्म वाला टेक्सचर है, रखने पे पूरा फर्म हो जाएगा, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
सो गाइस, ये था हमारा डिलीशियस चॉकलेट केक और ये बहुत ही मज़ेदार बनता है, मतलब ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर केले कहीं भी ऐसा लगे कि फेंकने पड़ रहे हैं, उससे पहले ज़रा सा केक बना लीजिए। तो आइए अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी पे और इसमें बनाने वाली हूँ क्यूट क्यूट baiguni. ये baigan ki pakodi होती है, बहुत अच्छी लगती है। वैसे तो सोट दही के साथ में जो चाट वाले भैया देते हैं ना, वो नेक्स्ट लेवल होता है, बट ये हमने घर में जल्दी से क्रिएट करी है। ये सारी रेसिपीज़ ऐसी हैं जो आप झटपट बना सकते हैं या फिर बना के रख सकते हैं। snacks के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। वैसे मैं फ्राइड snacks बहुत ज़्यादा नहीं बनाती हूँ, बट baiguni यार एक आध बार तो चलता है।
शाम के नाश्ते की बात हो और पकौड़ियों की बात ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आइए बनाते हैं आज बहुत ही मज़ेदार क्यूट क्यूट baigan ki pakodi. इन्हें baiguni भी कहा जाता है। वैसे ये नॉर्मली गोल वाले बड़े वाले बैंगन से बनाई जाती है, बट आज मेरे पास में छोटे वाले अवेलेबल थे, बट इसकी बहुत ही सुंदर बनी। आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इनको यहाँ पे मैंने छोटा छोटा राउंडल्स में काट लिया है। जितने कम बीज होंगे ना बैंगन के अंदर, उतनी ही अच्छी baiguni बनके तैयार होगी। ये देखिए बहुत ही क्यूट लग रहे हैं इनके roundels and I am just waiting. First time मैंने छोटे वाले बैंगन से ट्राई किया है। और इसकी जो ऊपर की टोपी है इसको हमें हटा देना है। बैंगन को ज़रा सा हल्दी और नमक में मैरिनेट करके हम रख देंगे ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए और बैंगन हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। हल्दी नमक डाल के इसको हम हल्के हाथ से मिला देंगे। ये देखिए अब जितने बैंगन हमारा रेस्ट करेगा हम तैयार करेंगे पकौड़ी का बैटर। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लिया है आधा कप बेसन। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से पकौड़ियाँ बहुत क्रिस्पी बनती हैं। अगर आपके पास में चावल का आटा ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, कॉर्नफ्लावर भी ऐड करा जा सकता है।
अब इसे हम करेंगे सीज़न। यहाँ पे मैंने डाला है हल्दी, नमक, लाल मिर्च, ज़रा सा गरम मसाला। अब जहाँ पे बैंगन और बेसन साथ में होता है ना, वहाँ हींग डालना बहुत ज़रूरी होता है। तो साथ ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग। अब बढ़िया सा कुछ अलग फ्लेवर देने के लिए हम यहाँ पे साबुत धनिया और जीरा मिलाएंगे। दोनों को हमें हल्का सा क्रश कर लेना है। तो साबुत धनिए का क्रंच आता है ना पकौड़ी में, वो नेक्स्ट लेवल पहुंचा देता है पकौड़ी को, तो इसको स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पे धनिया और ज़ीरा को भी क्रश कर लिया है, इसे भी हम डाल देते हैं बेसन और चावल वाले मटेरियल के अंदर। और अब हम इसका बैटर बनाएंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाएंगे। तकरीबन आधे कप से ऊपर पानी लग गया था इसमें मेरा, और चावल का आटा ना पानी थोड़ा सा सोखता भी है। इस बैटर को बना के हमें कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने देना है। बट मेक श्योर आप थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे मिक्स करें, इससे गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और बैटर बिल्कुल स्मूथ बनेगा। बेसन और चावल के आटे को थोड़ी देर फूलने देते हैं। मीनवाइल हम तेल गरम करेंगे। जब अच्छे से हमारा बैटर फूल जाएगा, हम उसमें थोड़ा सा हरी धनिया और हरी मिर्च मिला देंगे। अभी ये काफ़ी गाढ़ा है, इसलिए कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए थोड़ा सा पानी और डालेंगे और फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अभी थोड़ा सा और गाढ़ा है, यहाँ पे मैंने हल्का सा इसे और पतला कर लिया था। मीनवाइल बैंगन भी हमारे रेडी हो चुके हैं। ये देखिए इनका हल्का हल्का पानी निकल आया है। कभी पकौड़ियों में अगर नमक कम रह जाए तो आप ऊपर से चाट मसाला स्प्रिंकल करके सर्व कर सकते हैं, और अगर ज़्यादा हो जाए तो आप इसके साथ में थोड़ी सी खटाई डाल सकते हैं, यानी हल्का सा नींबू डाल दीजिए बैटर में या फिर अमचूर डाल दीजिए तो ठीक हो जाता है। तो यहाँ पे गर्मा गर्म सरसों के तेल में हम पकौड़ियाँ बनाएंगे। मैं तेल को कई बार फ्राई नहीं करती हूँ, इसलिए मेरी कोशिश रहती है कि मैं कम से कम तेल में पकौड़ियाँ बनाऊँ, और यही एक करेक्ट मेथड होता है पकौड़ी बनाने का। आजकल आप देखेंगे बहुत सारे वीडियोस में खूब सारा कढ़ाई भर के तेल लेके उसमें पकौड़ियाँ बनाते हैं, नहीं वो बिल्कुल गलत है। तेल ज़्यादा नहीं तलना चाहिए, मतलब एक बार तल के आप उसको दोबारा इस्तेमाल ना करें तो बहुत अच्छा है। हमारी बैगन की क्यूट क्यूट पकौड़ियाँ बन के तैयार हैं। और सच में इस समय सवा चार बज रहे थे और मन कर रहा था यार कुछ कुरकुरा खाया जाए, एंड ये बहुत टेस्टी गर्मा गर्म बड़ी अच्छी लग रही थी। एक कप चाय और बना लेनी चाहिए थी मुझे तो और मज़ा आता। यमी।
सो, इतनी क्यूट क्यूट baigan ki pakodi बनाने के बाद अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी पे। आजकल व्रत चल रहे थे तो साबूदाने की बड़ी सारी रेसिपीज़ बन रही थी और अब मैं बनाने जा रही हूँ sabudana pudding. ये साबूदाने की खीर से थोड़ी सी डिफरेंट होती है, इसका टेक्सचर काफ़ी स्टिकी होता है और ये मैंने रिसेंटली खाई थी। मैंने एक जगह व्रत की थाली खाई तो उसमें इस तरह की pudding I and I really like it. मतलब ऐसा लगता है कि हम इसे मतलब विदाउट व्रत भी क्यों नहीं बनाते यार, बहुत अच्छी लगी थी। तो आइए बनाते हैं डिलीशियस पुडिंग और ये ठंडी होने के बाद भी अच्छी लगती है और तो इसे आप ठंडा करके खाइए, ज़्यादा अच्छा है।
sabudana pudding, और ये रिसेंटली मैंने एक व्रत की थाली में खाई थी और मुझे बहुत पसंद आई। मैं अभी जल्दी से आपको इसे बनाना सिखाती हूँ। तो सबसे पहले कढ़ाई में हमने लिया है एक कप दूध, इसमें थोड़े से केसर के धागे डाल दिए हैं और दूध को अच्छे से उबलने देंगे। यहाँ पे मैंने साबूदाना को थोड़ा सा भिगो के रखा हुआ है। जैसे हम रेगुलर खिचड़ी के लिए भिगोते हैं, इसे भीगने में तीन से चार घंटे लग जाते हैं। व्रत के टाइम पे मैं अक्सर साबूदाना भिगो के फ्रिज में रखती हूँ। तो इसमें हम डाल देंगे तीन चम्मच साबूदाना।
हमें ये बहुत गाढ़ी चाहिए। जब हम खीर बनाते हैं तो नॉर्मली क्या होता है कि खीर में दूध ज़्यादा होता है, दूध को गाढ़ा करते हैं, फिर साबूदाना डालते हैं, बट यहाँ पे ना हमें इसे बिल्कुल पुडिंग वाली कंसिस्टेंसी पे लेके आना है। फ्लेवरिंग के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी इलायची डाली है, चीनी भी ऐड कर दी है और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी गाढ़ी है। विद इन फाइव मिनट्स ये इतनी गाढ़ी हो जाएगी। इस पुडिंग का मुझे टेक्सचर बहुत अच्छा लगा, मतलब थोड़ा सा गुई टेक्सचर है एंड it's very nice. गर्मा गर्म अगर आप इसे खाते हैं तो डेफिनेटली खीर की तरह अच्छा लगता ही है, बट जब इसे ठंडा करके खाते हैं ना तो ये और स्टिकी हो जाता है। और जो व्रत की थाली मैंने खाई थी मुझे उसमें इसी तरह का मिला था और बहुत अच्छा लगा था। इसको अच्छे से ठंडा कर लीजिए, एकदम चिल्ड कर लीजिए, तभी इस तरह का लस आएगा। आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं और ऊपर से ड्राई फ्रूट्स एंड फ्रूट्स डाल के भी सर्व कर सकते हैं। आज मैं इसे मैंगो ग्रेप्स के साथ में सर्व कर रही हूँ। ऊपर से थोड़ा सा मैंने बादाम से गार्निश कर दिया है। ये चार बजे की भूख के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। एक बहुत ही क्विक एंड टेस्टी snack है, स्पेशली स्वीट टूथ वालों के लिए, और आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा and trust me you gonna love it. व्रत के बाद भी ये रेसिपी सुपर हिट है।
सो गाइस, ये थी हमारी बहुत ही डिलीशियस सिंपल सी sabudana pudding और मतलब प्यारी सी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई की जा सकती है। अब चलते हैं हमारी आज की लास्ट रेसिपी पे और इसमें बनाने वाली हूँ कोरियन बंस। ये कोरियन बन बिल्कुल भी नहीं है, मतलब एक्चुअली जो आता है ना वो उसमें क्रीम चीज़ बटर इतना ज़्यादा होता है यार, मतलब मैंने जस्ट एक बार खाया, मैं इसे दोबारा ज़िंदगी में खा ही नहीं सकती। साथ बहुत मेरे पीछे पड़ा था तो I thought कि चलो इसका कुछ हेल्दी वर्जन रिक्रिएट करते हैं and this is somewhat good. मतलब I won't say कि उतना यार उतना क्रीम चीज़ बटर नहीं है इसमें, लेकिन हाँ बड़ा ही प्यारा सा एक रिप्लिका है जो आप snacks की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। बनाते हैं Cream Cheese Bun.
आइए बनाना शुरू करते हैं डिलीशियस Cream Cheese Bun. और इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम अपना होममेड क्रीम चीज़ बनाएंगे। वैसे इसकी डिटेल रेसिपी मैं आपके साथ में बाद में शेयर करूंगी। यहाँ पे मैंने सिंपली लिया है पनीर जो घर में ऑलरेडी रखा हुआ था और साथ में दो चम्मच दही। पानी को डिस्कार्ड कर देना है, थोड़ा सा गाढ़ा दही लेना है। साथ ही डाल देंगे ज़रा सा नमक और जाएगी इसमें ज़रा सी काली मिर्च। इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं डालना है। मैं यहाँ पे ऑलरेडी स्वीट बन यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने चीनी भी नहीं ऐड की है। आप चाहें तो थोड़ी सी पिसी हुई चीनी इसमें ऐड कर सकते हैं। बस इसे हम ब्लेंड कर लेंगे और ये हमारी देसी क्रीम चीज़ रेडी हो गई। वैसे क्रीम चीज़ बनाने के लिए यूज़ किया जाता है छेने का, ना कि पनीर का, बट हाँ ये वाली रेसिपी भी चल जाती है। इसकी डिटेल्ड एकदम एक्सप्लेन करते हुए रेसिपी मैं आपको आगे बताऊंगी, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ मैंने लिया है एक स्वीट बन। स्वीट बन में हम लगा देते हैं एक क्रॉस, क्योंकि हम बनाने वाले हैं हॉट क्रॉस बन। अगर आपने कभी कोरियन क्रीम चीज़ बन खाए होंगे तो वो बहुत ज़्यादा ऑयली होते हैं एंड ट्रस्ट मी बहुत अच्छी क्वालिटी के ऑयल एंड क्रीम चीज़ बाज़ार में यूज़ नहीं होते हैं मोस्टली। तो आप इस तरह से घर में बना के अपनी क्रेविंग्स को शांत कर सकते हैं। मैंने इसे स्वीट में बनाया है, आप इसे रेगुलर में भी बना सकते हैं, गार्लिक फ्लेवर का भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको सिंपल रखा है क्योंकि मुझे हल्का सा सॉल्टी एंड स्वीट फ्लेवर ज़्यादा पसंद है। तो ये हमारा हॉट क्रॉस बन रेडी हो गया है। अब इसके ऊपर हम ज़रा सा बटर लगाएंगे। वैसे बटर मैं इसको बेक करने के बाद लगाऊंगी। अब इसको रख के हम कर देंगे एयर फ्राई और इसको एकदम क्रिस्पी होने तक हमें एयर फ्राई करना है।
आप इसको ओवन में बेक कर सकते हैं, इसी तरह से इसको रख के पैन में भी सेक सकते हैं। यहाँ पे टेम्परेचर मैंने 180 डिग्री सेल्सियस रखा है और टाइमर लगाया था मैंने सेवन मिनट्स के लिए, बट ये अप्रॉक्सीमेटली फाइव मिनट्स में अच्छा क्रिस्प हो गया था। प्रोवाइडेड मैंने यहाँ पे अवन को प्रीहीट नहीं किया था। अगर आप अवन को प्रीहीट कर लेंगे तो टाइम और कम लगेगा। और हमारा बहुत ही बढ़िया सा एकदम क्रिस्पी बन रेडी हो गया है। गर्मा गर्म चाय या कॉफ़ी के साथ में ये बहुत अच्छा लगता है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगा देंगे जस्ट फॉर दैट ग्लेज और हमारा डिलीशियस Cream Cheese Bun बन के तैयार है। आई मीन बन बन के तैयार है। बहुत ही अच्छा लग रहा था खाने में और आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। शाम के नाश्ते के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, थोड़ा डिफरेंट भी दिखता है और अगर आप अपने गेस्ट के लिए बना रहे हैं ना तो उनको बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। एंड लुक एट इट, बढ़िया क्रिस्पी है ये और जितना डीप इसमें आप अच्छे से Cream Cheese भरेंगे उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। ये देखिए, वेरी यमी।
सो गाइस, ये थी हमारी आज की रेसिपीज़ एंड आई होप आपको पसंद आई होंगी। कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर से बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स का, आपकी सारी चीज़ों का, आपके सजेशंस का <laughs> बहुत इंतज़ार रहता है। मैं ज़रूर से पढ़ती हूँ, तो ज़रूर से कमेंट कीजिएगा। फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। जल्दी मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए keep watching and bye bye.